ओ भाई देख, तू जाए ना जाए यार, मेरा जाना पक्का है, ठीक है ना, और यार हमारा आना पक्का है, तेरा फेल होना भाई पक्का है, पढ़ता लिखता तो है नहीं तू, ठीक है भाई, आपका तो आईएएस बनना पक्का है। तो यार ये पक्का है, इसे english में कैसे कहते हैं? तो english में अगर आपको english में ऐसा बोलना है कि भाई मेरा जाना तो पक्का है भाई, आपका तो मरना निश्चित है, ठीक है, तो आप ऐसी english कैसे बनाएंगे? तो ऐसी english बनाएंगे हम BOUND TO का यूज़ करके। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है यूज़ ऑफ BOUND TO, इसका रूल है, यहाँ पे सब्जेक्ट लीजिए, है ना। अगर यहाँ पर ये आपको शायद आता भी होगा, नहीं तो नो इशू is there, मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, प्लीज़ देखिए यहाँ पे दोस्तों, अगर यहाँ पर आई है तो आप एम लेंगे आई के साथ, है ना। चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर यहाँ आई है तो उसके साथ एम लीजिए आप, बाकी तो ये BOUND TO सेम आएगा। फिर आप यहाँ पे ले लीजिएगा BOUND TO, BOUND TO के बाद आप बी वन लेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, और इसके बाद आ जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है दोस्तों। अगर हमारा यहाँ पे सब्जेक्ट she, ही, किसी का नाम है या फिर इट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो आप इसके साथ लेंगे इज, और इसके बाद आप यहाँ पे लगाएंगे BOUND TO, और वही सेम चीज़ें चल रही हैं, we one यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म देन ऑब्जेक्ट, ऐसे यूज़ करेंगे आप। तीसरा यूज़ है हमारा यहाँ पर, अगर हमारा प्लूरल सब्जेक्ट आता है यानी you, we and then they, तो इसके साथ आप लेंगे यहाँ पर आर, और आर के साथ आएगा यहाँ पे BOUND TO, फिर BOUND TO के साथ आप लेंगे we one यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये मैंने थोड़ा खुल के लिख दिया है, अगर आपको दिक्कत ना हो तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऐसा बना दिया कि I am BOUND TO V one object, he she name it यानी सिंगुलर के साथ इज, BOUND TO वर्ब की फर्स्ट ऑब्जेक्ट, और you we दे के साथ आर BOUND TO वर्ब की फर्स्ट ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे आप यहाँ पर। और डायरेक्टली मैंने यहाँ पे लिख दिया सब्जेक्ट is एम आर लगाइए, फिर BOUND TO we one यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। तो देखिए यहाँ पे कुछ सेंटेंस बने हुए यहाँ पे। और BOUND TO का मतलब होता क्या है? ये जो हमारा BOUND TO है इसका मतलब होता है पक्का है। क्या होता है? पक्का है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है we are BOUND TO win, हमारा जीतना पक्का है। यस, हमारा जीतना पक्का है, we are BOUND TO win, आप ऐसे कहेंगे। You are BOUND TO pass, आपका पास होना निश्चित है, पक्का है भाई, आप पास होंगे। You are BOUND TO pass, आप ऐसे यूज करेंगे यहाँ पर। चलिए देखते हैं कुछ और sentence. Yes, he is BOUND TO fail, वही ही के साथ ही जाता है, मैंने रूल में लिख दिया था, नोट डाउन कर लीजिएगा। He is BOUND TO fail, उसका फेल होना पक्का है।
India is bound to win, Bharat का जीतना निश्चित है, पक्का है। आप ऐसे भी कह सकते हैं इंडिया को तो निश्चित रूप से जीतना ही जीतना है, जैसे आप बोलते हैं जीतना ही जीतना है, तो India is bound to win, आप ऐसे यूज़ करते हो। जैसे बोलूँ कि मैं बोलूँ कि I am bound to come, मेरा तो भैया आना ही आना है। जैसे आप बोलते हैं आना ही आना है, कई बार बच्चा अटक जाता है यार english बोलते हैं, अबे अबे आना ही आना है यार, कैसे बनाएंगे यार, आना ही आना है। तो कुछ टीचर ही उसे गलत बता देते हैं या वो खुद बना लेते हैं, ओ मेरा तो आना ही आना है तो बनाएगा, I am to come and come, come and come. भैया ऐसी english नहीं बोली जाती, प्लीज़ ऐसी english ना बोलें आप। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो India is bound to win, Bharat को तो निश्चित रूप से जीतना ही जीतना है। You are bound to help me, आपको मेरी मदद करनी ही करनी है, याद रखना। We are bound to serve parents, हमें माता पिता की सेवा करनी ही है। ओके, इस तरीके से आप यूज़ करेंगे यहाँ पर। चलिए देखते हैं कुछ और सेंटेंस। यहाँ पे लिखा है आई एम नॉट, अगर नॉट बनाना है तो आपको कुछ नहीं करना इसके नेगेटिव वर्डों में, इज के बाद नॉट, एम के बाद नॉट, आर के बाद नॉट लगाइए और नेगेटिव बन जाएगा सेंटेंस। जैसे बोलूँ कि I am, I am not bound to come, मेरा आना भैया पक्का नहीं है, मेरा आना पक्का नहीं है, I am not bound to come, ऐसे। तो देखिए I am not bound to come today, मेरा आज आना पक्का नहीं है। You are not bound to save, save, you are not bound to save, तेरा बचना निश्चित नहीं है, यानी तू नहीं बचेगा। जैसे आपको यहाँ पे कुछ सेंटेंस और बोलने हैं आपको, अगर इस तरीके से बोलना है लाइक कि, आ, जैसे कि she is not, she is not bound to go, उसका जाना पक्का नहीं है, उसका जाना निश्चित नहीं है। इस तरीके से आप यूज़ करेंगे यहाँ पर BOUND TO का। तो बहुत बढ़िया यूज़ है, आप इसके यूज़ कीजिएगा प्लीज़ ऐसे सेंटेंस को। देखिए यहाँ पे कुछ और सेंटेंस यहाँ पे, it's bound to happen sooner और लेटर, देर सवेर ये तो होना ही है। जैसे कोई चीज़ है, मैंने कहा यार देर सवेर ये तो होना ही होना है भैया, देर सवेर तो ये तो होना ही है, आज नहीं तो कल ये होना ही है। जैसे कहते हैं आज नहीं तो कल ये तो होना ही होना है, तो आप english में बोलिए it's bound to happen sooner और लेटर, सूनर और लेटर। आपको जब भी बोला यार देर सवेर ये तो होना ही है, आज नहीं तो कल ये तो होना ही है, तो आप बोलेंगे it's bound to happen sooner और लेटर। अगला यूज़ है यहाँ पे it's bound to rain today, आज तो बारिश होनी है, आज तो बारिश होगी भाई, आज तो पक्का बारिश होनी है। होगी भी आए ना तो भी आप ये यूज़ कीजिए, कोई इशू नहीं, क्योंकि फ्यूचर को भी लेके जाता है। ठीक है, तो आपको बोलेंगे आज तो बारिश होनी है, तो आप बोलेंगे english में यहाँ पे it's bound to rain today. इस तरीके से आप यूज़ कीजिए। ये BOUND TO का यूज़ था और बहुत ही ज़बरदस्त यूज़ है, आप यूज़ कीजिए इसको, प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए अपने रजिस्टर के अंदर। आप मेरी वीडियो को आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके बार-बार आप इस वीडियो को देख सकते हैं प्लीज़, ठीक है ना। तो प्लीज़ ऐसे english सीखने के लिए आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Khatushyamenglishwala. Thanks for watching my video everybody, bye bye.